Hello everyone, welcome to my channel Amar Sayar Academy, this is Himanshu. जी हाँ, आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि ऐसी अपॉर्चुनिटियाँ बहुत ही कम आती है। हम सभी इस बात को जानते हैं कि सर फार्मा में गवर्नमेंट जॉब के साथ साथ एक बहुत ही बड़ा सेक्टर काम करता है, वो है प्राइवेट सेक्टर। और प्राइवेट सेक्टर में इंडस्ट्री की जॉब के साथ साथ साल 2020-21 से ज़्यादातर आईटी कंपनी में भी फार्मा फार्मा रिगार्डिंग जॉब आती है, जैसे कि आपका विप्रो हो गया, TCS हो गया और TCS हो गया, है ना। तो यहाँ पे जो क्या कुछ रिक्वायरमेंट आती है इसको हमने समझना होगा और जो भी स्टूडेंट ऐसी आईटी कंपनीज में एक कॉर्पोरेट जॉब चाहते हैं उनके लिए बेहतर अवसर है। मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो भी अपॉर्चुनिटी आती है आपकी, चाहे वो प्राइवेट जॉब हो, गवर्नमेंट जॉब हो, उन सभी के बारे में हम बात करते हैं। मैं फिल्टर करता हूं और बढ़िया से जब बढ़िया अपॉर्चुनिटी आपके लिए लाता हूं, चाहे वो कोई भी अपॉर्चुनिटी है जो कि फार्मा से रिगार्डिंग हो। यहाँ पे हम बात करेंगे आज बेसिकली वैकेंसी, पहली पोस्ट जो है यहाँ पे आप देख पा रहे हैं Pharmacovigilance Executive की वैकेंसी है और नेक्स्ट यहाँ पे स्टडी डिलीवरी स्पेशलिस्ट की वैकेंसी है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे हमारी वेबसाइट पे आपको जाना है जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे अप्लाई नाउ पे, यहाँ पे जो है अप्लाई लिंक जो है वो खुल जाएगी। पहली वैकेंसी की नोटिफिकेशन आप देख पा रहे हैं, ये जो वैकेंसी है Pharmacovigilance सेक्टर में है। ध्यान रखिएगा मित्रों, Pharmacovigilance सेक्टर में है, जिसमें कि आप देख पा रहे हैं जॉब डिस्क्रिप्शन रोल क्या है आपका, Pharmacovigilance, लोकेशन आपकी मुंबई, चेन्नई और इंदौर रहने वाली है। जॉब डिस्क्रिप्शन क्या है कि भैया आपको ability to understand and analyse the complex data, perform the activity including the access of case, है ना। तो यहाँ पे कहने का मतलब यह है कि Pharmacovigilance का काम क्या होता है कि सर जितने भी एडीआर्स होते हैं, यानी कि एडवर्स ड्रग रिएक्शन रिपोर्टिंग होती है, उन डेटा को कलेक्ट करना, एनालाइज करना, है ना, ये सारे आपका वर्क प्रोफाइल यहाँ पे लेना रहने वाला है। ठीक है जी। Be fully contain the specialised handling processing, ये सारा आपका प्रॉपर स्पेशलिस्ट होना चाहिए। अब यहाँ पे सर कौन एलिजिबल है, तो देखिए यहाँ पे डिजायर प्रोफाइल क्या है, बैचलर ऑफ फार्मेसी, यानी कि बी फार्मा कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है सर, यहाँ पे कोई एक्सपीरियंस मांगा है तो जी हाँ, एक से लेकर पांच साल, है ना, टोटली एक से लेकर पांच साल आपको कोई एक्सपीरियंस है Pharmacovigilance में, तो यहाँ पे आपकी बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। मित्रों मैं याद दिलाना चाहूंगा आपको, कुछ ही दिन पहले हमने बात की थी, मतलब कुछ दिन का मेला कहने का मतलब यह है चार से पांच महीने पहले यहाँ पे हमने बात की थी Pharmacovigilance में इंटर्नशिप आई थी। अब किसी स्टूडेंट ने वो इंटर्नशिप कर रखी है एक साल की, तो यहाँ पे आपको TCS में जॉब मिल रही है और ये बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, मान के चलिए। ठीक है जी, तो ये वैकेंसी आपके लिए रहना नहीं। सर अप्लाई कैसे करना रहेगा, तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, आप यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। अगर आप शॉर्टलिस्ट होते हैं तो इनकी तरफ से आपको बैक आएगा। ठीक है जी, नेक्स्ट बात करते हैं सर दूसरी कौन सी वैकेंसी है, तो जैसे कि मैंने आपको बताया सेकंड जो वैकेंसी, देखिए इसकी लास्ट डेट जो है, पहली वाली जो वैकेंसी है जहां पे बी फार्म कैंडिडेट एलिजिबल है, ये जॉब डिस्क्रिप्शन का Pharmacovigilance सेक्टर में है, इसकी लास्ट डेट जो है वो 25 मार्च है। ठीक है, सेकंड वैकेंसी जो है वो आपकी इसकी लास्ट डेट 30 मार्च रहने वाली है। जैसे ही क्लिक करेंगे दूसरी अप्लाई लिंक आ जाएगी। ये वैकेंसी स्पेशली कुछ सीनियर पर्सन के लिए है जो कि स्टडी डिलीवरी स्पेशलिस्ट की है वैकेंसी है।
और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इसकी भी डिजायरेबल क्वालिफिकेशन तो बी फार्म ही है, बट यहाँ पे थोड़ा एक्सपीरियंस मांग रहे हैं, यानी कि 6 से लेकर 12 साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे रहने वाला है। ये भी TCS में जॉब रहने वाली है। स्टडी ऑपरेशनल एक्टिविटी यहाँ पे TMF management, study budget management, ये सब कुछ आपका यहाँ पे रहने वाला है। ठीक है मित्रों, तो जो भी स्टूडेंट TCS जैसी कंपनी में काम करना चाहते हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं IT sector में वन ऑफ the king आप बोल सकते हैं, इन्फोसिस, TCS, ये बहुत ही बड़े-बड़े किंग है, जो कि फार्मा पर्सन के लिए भी अब वो अपॉर्चुनिटी लाते हैं। स्पेशली Pharmacovigilance में ये काम करते हैं और इनका जो वर्क होता है वो विदेशी कंपनियों के साथ ज़्यादा होता है। तो भैया जो भी स्टूडेंट जो है, अ, इन सभी में इंटरेस्टेड है तो अप्लाई जरूर करें, क्योंकि यहाँ पे देखिए प्रॉपर वे में आपको अगर, अगर आप लग जाते हैं तो एक प्रॉपर वे में आपको जॉब गाइडेंस मिलती है इस सेक्टर में, कॉर्पोरेट वर्ल्ड में। हम सभी जानते हैं यहाँ पे फ्रेशर के लिए भी अपॉर्चुनिटी आती है, उसके बारे में भी हम कई बार बात कर चुके हैं। साथ ही बात करते हैं सर फ्रेशर के लिए अभी क्या कुछ अपॉर्चुनिटी, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, देखिए फ्रेशर के लिए मैं आपको बताना चाहूंगा, जो भी स्टूडेंट अभी, अ, फ्रेशर है, जो एप्लीकेशन फॉर्म भरना चाहते हैं, तो हाल ही में देखिए इंडियन एयरफोर्स में वैकेंसी आ रखी है, सिपाही फार्मा की वैकेंसी आ रखी है, है ना। एसएससी की एप्लीकेशन फॉर्म चल रहे हैं, डीएसएसबी का कल नोटिफिकेशन जाने वाला है, एक और डीएसएसबी का आने वाला है, यूपीएसएससी की तरफ से जूनियर एनालिस्ट की वैकेंसी, ऐसे करके काफी सारी वैकेंसियां चल रही है भैया। तो जो भी स्टूडेंट Pharmacist Exam की प्रिपरेशन कर रहा है, स्टडी की Study Material है ना, एक बहुत ही बेस्ट Pharmacist Exam के लिए Study Material हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पे अवेलेबल है। जो भी स्टूडेंट तैयारी करते हैं वो Apply Link पे क्लिक कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में है, और ज्वाइन कर सकते हैं Study Material सभी Pharmacist Exam के लिए, और चाहे वो डीएसएसबी हो, रेलवे हो, सिपाही फार्मा हो, और आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं तो वो भी हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पे आपको मिल जाएगा। चलिए जी, कैसा लगा आपको इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Keep watching, stay tuned.